नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको हनुमान जी और एक राजा की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में हनुमान जी की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में एक सेठ सेठानी रहते थे। उनके तीन बेटे थे। दो बेटों की शादी हो चुकी थी। छोटा बेटा बहुत ही सीधा साधा था। छोटे बेटे का नाम रतन था। सेठ जी की बड़ी सी दुकान थी। सेठ जी अब बूढ़े हो गए थे, तो उनका सारा काम उनके बड़े बेटे ही संभालते थे। रतन पहलवानी करता था। रतन हनुमान जी का परम भक्त था। वो हर रोज हनुमान जी का पूजा पाठ किया करता था। हर रोज हनुमान जी के मंदिर जाया करता था। रतन अखाड़े में कुश्ती लड़ता था और अपने तथा दूसरे गांव में काफी नाम कमा चुका था। एक बार उस राज्य के राजा ने दंगल करवाया, जिसमें आसपास के कई पहलवान आए। रतन ने भी उस दंगल में हिस्सा लिया। उसने कई पहलवानों को कुश्ती में हरा दिया। आखिरी दिन रतन का मुकाबला राजा के खास पहलवान से था। काफी मशक्कत के बाद रतन ने राजा के पहलवान को भी हरा दिया। तब राजा ने खुश होकर रतन को एक स्वर्ण पत्र दिया। रतन बहुत खुश था। उसने वह स्वर्ण पत्र लाकर हनुमान जी के चरणों में रख दिया। रतन हनुमान जी की सेवा करने में बहुत खुश था। उसे हनुमान जी की सेवा करना बहुत अच्छा लगता था। वह दिन रात पास के मंदिर की साफ सफाई करता और इसी में खुश रहता। लेकिन उसके भाई भाभी इस बात से उससे नाराज रहते थे, क्योंकि वो चाहते थे कि रतन भी काम में उनका हाथ बटाए। लेकिन रतन को काम और दुकान से कोई मतलब नहीं था, क्योंकि उसे धन दौलत से कोई लगाव नहीं था। एक बार मंदिर के पुजारी ने रतन से कहा कि हनुमान जी को मंगलवार के दिन सिंदूर और घी चढ़ाना है, इसलिए तुम अपने घर से देसी घी ले आना। रतन बहुत खुश था कि उसे हनुमान जी पर सिंदूर चढ़ाने का मौका मिल रहा है। वह खुशी खुशी अपने घर आया और सारी बात अपने घर वालों को बता दी। यह सुनकर रतन की भाभियों ने कहा कि तुम्हारे भाई दिन भर मेहनत करते हैं, तब चार पैसे घर में आते हैं, तुम कुछ भी नहीं करते हो।
सारे दिन इधर उधर घूमते रहते हो, अब तुम्हें एक भी पैसा नहीं मिलेगा। रतन बहुत निराश हो जाता है। फिर वह अपने माता पिता के पास जाता है और सारी बात अपने माता पिता को बताता है। तब रतन के माता पिता उससे कहते हैं कि बेटा, हम तो लाचार हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, सारा व्यापार दोनों बेटे संभालते हैं, इसमें हम क्या कर सकते हैं। तब रतन बहुत दुखी हो जाता है और वह सोचता है कि अब हनुमान जी को सिंदूर और घी मैं कैसे चढ़ाऊं। वह दुखी मन से मंदिर में जाता है और वहां स्वर्ण पत्र निकालता है तथा स्वर्ण पत्र देखकर सोचता है कि मैं इसे बेचकर सिंदूर और घी ले आता हूँ। रतन यह सोचकर गांव के ही एक सुनार के पास जाता है। सुनार को वह स्वर्ण पत्र देता है। सुनार जब उस स्वर्ण पत्र को देखता है तो उस पर राजा की मोहर लगी होती है। सुनार सोचता है कि रतन इसे चुरा कर लाया है, इसलिए वह यह खबर महल में भिजवा देता है। तो राजा के सिपाही रतन को पकड़कर महल ले जाते हैं। फिर राजा रतन से पूछते हैं कि तुम इसे क्यों बेचना चाहते हो। तब राजा को रतन सारी बात बता देता है। राजा रतन की बात सुनकर बहुत गुस्सा होते हैं और कहते हैं, हमने तुम्हें यह स्वर्ण पत्र इनाम में दिया है और तुम इसे बेचना चाहते हो, पता भी है इसकी क्या कीमत है? तब रतन कहता है, महाराज, इसकी कितनी भी कीमत हो, लेकिन हनुमान जी के सामने कुछ भी नहीं है। यह सुनकर राजा को और अधिक गुस्सा आ जाता है और राजा रतन को कारावास में डलवा देते हैं और स्वर्ण पत्र अपने पास रख लेते हैं। जब राजा रात को सो रहे होते हैं तब हनुमान जी राजा को स्वप्न में दर्शन देते हैं और कहते हैं कि तुमने मेरे भक्त के साथ अन्याय किया है, तुमने उसे बंदी बना लिया है, वो भी एक स्वर्ण पत्र के लिए, उसकी क्या गलती है? तुम जिस धन दौलत पर इतना घमंड कर रहे हो वो किसी काम का नहीं है। जैसे मेरे लिए सीता माता की उस माला का कोई मोल नहीं है जिसमें राम का नाम ना हो, उसी तरह मेरे भक्त के लिए उस स्वर्ण पत्र का कोई मोल नहीं है, चाहे वह कितना भी कीमती क्यों ना हो। इसलिए सुबह तुम उसे छोड़ दो, नहीं तो मैं तुम्हारा सारा राज्य और सारा धन नष्ट कर दूंगा, जिस पर तुम्हें इतना घमंड है। यह कहकर हनुमान जी अंतर्ध्यान हो जाते हैं। राजा जब सुबह उठता है तो वह रतन को दरबार में बुलाता है और रतन से माफी मांगता है। फिर राजा भी रतन के साथ उस मंदिर में जाते हैं और वहां पूरे विधि विधान से रतन से हनुमान जी पर सिंदूर चढ़वाया जाता है।
फिर राजा ने हनुमान जी से क्षमा मांगी। साथ ही राजा ने रतन को बहुत सारा धन दिया और रतन को उस मंदिर का संरक्षक बना दिया। इसके बाद रतन ने अपना घर छोड़ दिया और मंदिर के पास ही रहने लगा तथा दिन रात हनुमान जी की सेवा करने लगा। वह हनुमान जी की सेवा करने में बहुत खुश था। जय हो हनुमान जी की। तो हे हनुमान जी, जैसे आपने इस भक्त पर अपनी कृपा की, वैसे ही सभी भक्तों पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।